वडोद्रा शेहर में कोरोना पॉजिटिव दर्दियों के इलाज के लिए ज़रूरी वैसे रेम डिसीवीर इंजेक्शन की बन रही तंगी के बारे में शालिनी अगरवाल द्वारा विशेश बैठक का आयोजन करते हुए वडोद्रा शेहर में परियाप्त मात्रा में रेम ड इंजेक्शन की कही न कहीं कमी और तंगी बन रही है वैसी अटकले और फाव ने जोर पकड़ा है वडोद्रा शेह के हर एक सरकारी होया प्रावेट अस्पताल कोरोना पॉजिटिव दर्दियों के बैड से बरे पड़े है ऐसे में ये ज़रूरी इंजेक्शन की बन रही त अधा कलेक्टर शालिनी अगरवाल तवारा तमाम रेम डिसीवर इंजेक्शन के अलोटमेंट और डिश्टुबिशन के लिए माइक्रो ब्लानिंग से कामगीरी का आयोजन किया गया है जिसमें अब से ये रेम डिसीवर इंजेक्शन का जथा यनिकी इसकी ज़रूरत प्रा जोद्रा शेर में रेम डिसीवर इंजेक्शन का परियाप्त मातरा में जथा उपलबत है हर एक अस्पताल को हर रोज 25 से भी अधिक इंजेक्शन अलोट किये जाते है अस्पताल के स्टाफ और उसके ज़रूरी मातरा के आधर पर ही इंजेक्शन का जथा दिया जाता है वै रेम डिसीवर इंजेक्शन अलोट किये जा रहे हैं वरोधरा शेहर में कहीं भी अब रेम डिसीवर इंजेक्शन की जरूरत के लिए लंबी कतारे और लाइन नजर नहीं आएगी क्योंकि परशासन द्वारा अब डायरेक एजनसी के जरिये अस्पताल में उनके जरूरत के आ अपरिल तक कुल मिलाकर वरोधरा शेह के अलगलग अस्पताल में 14,501 जितने इंजेक्शन पर्यापत मात्रा में उबलब्त करवाए गए है तो वहीं वरोधरा शेह में रैम डिसीवर इंजेक्शन के बारे में बन रही अटकलो के चलते कलेक्टर शालीनी अगरवाल ने पैनिक याने की गबराने की जरूरत नहीं है वैसी भी जानकारी दी थी जहां प्रशासन के पास रैम डिसीवर इंजेक्शन का जथा अभी भी मौझूद है और हर एक दर्दी को उसकी जरुवत के मुताबिक अलोट किया जाएगा वैसी जानकारी देते हुए कलेक्टर शालीनी अगरवाल ने विश्यस जानकारी के साथ लोगों को तमाम नियमों का पालन करने की और पैनिक नहीं होने की अपिल की थी ट्यां एक अक्खू सिस्टम रेमडेसिवेर अलाटमेंट माटे अने डिस्ट्रिब्यूशन माटे नू ओभू करवा मा आवियो छे डिवस राप ट्यां करमचारी अधिकारी रेमडेसिवेर ना डिस्ट्रिब्यूशन मा लागया छे आजो distribution छे प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने करवा मा आवी रेऊ छे अने hospitals ने प्रोरेटा बेसिस उपर इमनी जरूरियात, occupancy, total beds अने critical patients अने इमनी जरूरियात मुझब प्रोरेटा बेसिस उपर आज distribution करवा मा आवे छे आज तारिक थी माधी ने काले सारात्रे सुधी मा 14501 जीतला रेमडेसी वेड ना doses नो वित्रन प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने करवा मा आवे छे काले एकर्श डिवसमा 126 hospitals ने 2750 जीतला रेमडेस नो वित्रन करवा मा आवे हॉस्पिटल्स ने 2750 जीतला रेमडेस नो वित्रन करवा मा आवे हॉस्पिटल्स ने 2750 जीतला रेमडेस नो वित्रन करवा मा आवे हॉस्पिटल्स ने 2750 जीतला रेमडेस नो वित्रन करवा मा प्राइविट हॉसपितल्स सहे डाति है अधिकम् बाहरी जॉट्वरलों प्राइविट हॉस्पितल्स का बोल terminator Podod अदावी ने दरेक टीम ने जुदा जुदी कामगिरी सौपवा मां आवी छे एक टीम नो काम छे कि जो रेम्देसी वेर नो जत्तों आवे छे इमने साचवनी करीने राखवानों औने त्याक गोंड चेन नी पड़ वेवस्था को भी करवा मां आवी छे बीजी टीम नूँ काम छे कि हॉस्पिटल्स पासे थी रिक्विजिशन्स इमेल पासे थी मेडवीन है आने पच्छी जरूरियात ना अधारे आने उपलब्द जत्था ना अधारे इमने अलोट्मेंट करवा मा आवे चैने अलोट्मेंट ओडर्स जो छे एटले ज़डब्द लोगोंने अलोट्मेंट ओडर्स मड़ी जाये जैंशे आने एमने आधारे इमने पौताना प्रतिनिधी ने त्या मोकली ने जत्थो लेई शके छे यचे इटले त्रीजी टीम जत्था नूँ वित्रण नूँ काम कर अने एमना जो रेमडेसीवेर नी जो कॉस्ट छे एने माटे पन कोई ने आवानी ज़रूर रत ना थी ओनलाइन आटीजीए सत्वा एनीएफ्टी ना माध्यम थी ए लोको पेमेंट करी शके छे इसले जो बीजी जो टीम छे ए पेमेंट माटे नी सुविधाओं जोई रही छ आ तमाम जो प्रक्रिया छे ए ओनलाइन त्रू इमेल अने वाटसप के करवा माँ आवी रही छे फेसलेस प्रक्रिया छे एटले आमा जड़बती बद्धां हास्पिटल्स ने प्रोरेटा बेसेस उपर आ तमाम विवस्ताओं करवा माँ आवी छे कोईने पन ट्या आवानी ज़रूरत नथी परती फकत अने फकत जारे इमने distribution थाए छे त्यारे hospital ना अधिकृत प्रतिनी दी जेती ए अधिकृत माणसों ना हाथ मा प्रेम डेसिवर नो जत्तो जाए इमना माटे नो distribution करवा मा आवी छे सेग्मेंट वन औने सेग्मेंट टू एवी बेप्रकार्णी पन कैटेगरी बनावामा आवी छे औने सेग्मेंट टू नी जो हास्पटल्स छे एव अधारी क्रिटिकल पेशियंट इमना पासे होई छे इटले एपन ध्याने राखी में वित्रणी कामगीरी करवामा आवी रही